दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel math Indians में।
प्रश्नावली 9.6 कह रहा है कि प्रश्न नंबर एक से बारह तक के प्रश्नों में प्रत्येक अवकल समीकरण का व्यापक हल ज्ञात करना है। अब पिछली प्रश्नावली में हमने समघाती समीकरणों को हल किया था और इस प्रश्नावली में हल करने वाले हैं हम रैखिक अवकल समीकरणों को, लीनियर differential Equations. अब सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रथम कोटि के रैखिक अवकल समीकरण किस प्रकार के होते हैं। अब इसका एक मानक रूप होता है d y upon d x plus p y equal to q, और दूसरा रूप होता है d x upon d y plus p x equal to q. अर्थात जब d y upon d x दिया होगा तो इस प्रकार का होगा, और जब d x upon d y दिया होगा तो इस प्रकार का होगा। अब इन्हें किस प्रकार से हम हल करेंगे उसे देखेंगे। सबसे पहले जो भी समीकरण दिया हो, अगर उसमें d y upon d x दिया हो तो उसकी तुलना इससे करेंगे हम। अगर उसमें d x upon d y दिया हो तो उसकी तुलना हम इससे करेंगे और वहाँ से हम p और q के मान निकाल लेंगे। फिर सबसे पहले हम p का करेंगे समाकलन। P का हमें करना पड़ेगा समाकलन। अब हम p का समाकलन क्यों करेंगे? क्योंकि भाई हमें ज्ञात करना है I F, integration factor, समाकलन गुणांक। अब I F क्या होता है? I F होता है e की power integration of P d x, अर्थात जो भी p का समाकलन आएगा उसे हम e की पावर में रख देंगे तो हमें I F का पता चल जाएगा। और जब हमें I F का पता चल जाएगा तो हम लगाएंगे मेन वाला सूत्र, y into I F equal to Q into I F, और इधर कर दीजिए आप समाकलन और इसे पूरा हल कर लेंगे। यही हल हमारा व्यापक हल माना जाएगा। अब अगर समीकरण d x upon d y वाला है तब भी वही करना है हमें, p और q के सबसे पहले मान निकालने हैं। P का करना है हमें समाकलन। अब चूंकि यहाँ x गुणांक वाला है तो समाकलन इस प्रकार से होगा dy करके, और I F का मान तो वैसे ही रहेगा, केवल भाई क्या होगा लास्ट वाला जो सूत्र है वह बदल जाएगा। इस प्रकार यहाँ इस प्रकार लिखेंगे x into I F into Q into I F into d y, और इधर करना है समाकलन। अर्थात यह सूत्र d y upon d x वाला है और यह है d x upon d y वाला। अब हम देखेंगे सवाल नंबर एक, लिखा हुआ है d y upon d x plus two y equal to sine x. अब चूंकि सवाल d y upon d x वाला है तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले तुलना कर लेंगे d y upon d x plus p y equal to Q से। अभी यहाँ p का मान क्या है, p का मान हो जाएगा दो और q का मान क्या हो जाएगा साइन एक्स।
जैसे ही हमें p और q के मान पता चल जाएंगे, हम क्या करेंगे, p का कर देंगे समाकलन। अगर भाई p का मान थोड़ा सा कठिन लग रहा हो तो अलग समाकलन कर लेंगे। अब यहाँ चूंकि p का मान दो है तो इसका समाकलन काफ़ी आसान रहेगा। तो सीधा निकालेंगे I F का मान। मान क्या होता है, e की पावर में p का समाकलन। अब p का समाकलन क्या हो जाएगा, दो का हो जाएगा दो एक्स। तो भाई I F का मान हो जाएगा e की पावर टू एक्स। अब हम लगाएंगे सूत्र। सूत्र भाई क्या होता है, y into I F equal to Q into I F, और इधर करना है समाकलन। अब यहाँ पे आइए भाई, y इंटू ई की पावर टू एक्स। अब यहाँ पे है q, q का मान क्या है, साइन एक्स इंटू ई की power two x d x. अब हमें केवल इधर समाकलन करना है, यह वाला पद ऐसे ही रहेगा। तो हम क्या करेंगे, इसका समाकलन अलग से कर लेंगे और यहाँ उठा के मान रख लेंगे। इसे हम सबसे पहले i मान लेते हैं, e की power two x into sine x d x. अब हम यहाँ कर देंगे खंडशः समाकलन। सबसे पहले i equal to, अभी इसे हम मान लेंगे प्रथम पद और इसे मान लेंगे द्वितीय पद। अभी होता क्या है भाई कि प्रथम पद को ऐसे ही लिखना पड़ता है। अब दूसरे पद का होता है समाकलन, साइन एक्स का क्या हो जाएगा, माइनस कॉस एक्स, तो एक माइनस बाहर निकल आएगा, माइनस। अभी प्रथम पद का होता है अवकलन, सो ई की पावर टू एक्स और दो बाहर निकल आएंगे, और दूसरे पद का होता है समाकलन, साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, परंतु माइनस बाहर निकलेगा तो प्लस हो जाएगा। अभी यहाँ दोबारा हम खंडशः का प्रयोग कर देंगे, सो I equal to, अभी यहाँ है माइनस ई की power two x cos x plus, ये वाले दो बाहर निकाल लेंगे। अभी फिर से यहाँ इसको प्रथम और इसको द्वितीय मान लेंगे। प्रथम को तो ऐसे ही उतारना पड़ता है, और कॉस एक्स का क्या हो जाएगा, साइन एक्स, फिर माइनस का निशान, अभी इसका दोबारा करना पड़ेगा तो हो जाएगा टू ई, ई की पावर टू एक्स और कॉस एक्स का समाकलन साइन एक्स, और यहाँ लिख दीजिए डी एक्स। अभी यहाँ ध्यान दीजिए, यह वाला जो है वह आई का मान है, तो यहाँ पर हम आई रख सकते हैं। सो I equal to क्या हो जाएगा, माइनस ई की power two x cos x plus two e की पावर टू एक्स, यहाँ हो जाएगा साइन एक्स, और यहाँ दो दूनी चार, माइनस फोर आई। अब यह माइनस के चार आई जब इधर आएंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच आई हो जाएंगे। सो अगर हम आई का मान सीधे निकालेंगे तो एक बटा पाँच करके कुछ हो जाएगा। अभी यह वाला पद पहले लिखेंगे और यह वाला पद बाद में, तो यहाँ लिख सकते हैं ई की power two x sine x, और यहाँ दो भी हैं, और यहाँ ई की power two x cos x, और यहाँ प्लस सी लगा लीजिए।
अब यह वाला i का मान हम ऊपर रख सकते हैं। अब भाई ऊपर क्या था, y इंटू ई की power two x equal to, अब यहाँ एक बटा पाँच है, आप चाहो तो e की पावर टू एक्स ना कॉमन निकाल सकते हो, तो अंदर क्या बचेगा, two sine x minus cos x और यहाँ प्लस सी। अभी क्या करना है, e की पावर टू एक्स ना पूरे में भाग दे दो, सो यहाँ पे आ जाएगा y इक्वल टू, अब यहाँ हो जाएगा एक बटा पाँच, यहाँ आप लिख सकते हो two sine x minus cos x और प्लस सी। अब यहाँ चाहो बटा में e की पावर टू एक्स लिख लो या उसे ऊपर निकाल लो, माइनस टू एक्स हो जाएगा। अभी प्रश्न नंबर दो लिखा हुआ है d y upon d x plus three y equal to e की पावर माइनस टू एक्स। अभी क्या करना है, सबसे पहले d y upon d x plus p y equal to q से ना तुलना कर लेनी है। अब यहाँ p का मान क्या है, p का मान हो जाएगा तीन और q का मान e की पावर माइनस टू एक्स। सबसे पहले हमें I F का मान निकालना है। I F क्या होता है, e की पावर में p का समाकलन। अब p का मान है तीन, इसका समाकलन क्या हो जाएगा तीन एक्स, तो I F का मान हो जाएगा e की पावर थ्री एक्स। अभी जब I F का मान ज्ञात हो गया है तो आप सीधा सूत्र का प्रयोग कर सकते हो, y into I F equal to Q into I F और इधर कर दीजिए समाकलन। अभी यहाँ I F का ना मान रख दीजिए, तो y इंटू ई की power three x equal to, अब यहाँ पर q का मान क्या है, e की power minus two x into इसका मान हो जाएगा e की पावर थ्री एक्स और यहाँ डी एक्स। अब यहाँ पावर पावर ना घट जाएंगी, सो आ जाएगा y इंटू ई की power three x equal to, यहाँ पर क्या बचेगा, e की पावर x डी एक्स। अब यहाँ कर दीजिए समाकलन, जो कि हम डायरेक्ट ही कर सकते हैं, y इंटू ई की पावर थ्री एक्स, ई की पावर x का e की पावर x होता है और यहाँ प्लस सी। अभी हम दोनों पक्षों में ना e की पावर थ्री एक्स से भाग कर देंगे, तो यहाँ बचेगा y। अब यहाँ क्या बचेगा, e की पावर x अपॉन e की पावर थ्री एक्स और प्लस सी अपॉन e की पावर थ्री एक्स। सो हमारा आंसर हो जाएगा y बराबर, यहाँ पे क्या बचेगा, e की power minus two x plus c into e की पावर माइनस थ्री एक्स। अभी प्रश्न नंबर तीन है d y upon d x plus y upon x equal to x square. अभी क्या करना है, d y upon d x plus p y equal to q से ना तुलना करनी होती है। अभी यहाँ p का मान क्या हो जाएगा, p का मान हो जाएगा वन अपॉन एक्स, y को छोड़कर जो भी लिखा होता है वह p का मान होता है, और q का मान क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। जैसे ही हमें p और q के मान पता हो जाते हैं, हम सबसे पहले निकालते हैं I F, और I F क्या होता है, e की पावर में p का समाकलन।
अब वन अपॉन एक्स का समाकलन क्या होगा, लॉग एक्स, तो क्या हो जाएगा ई की पावर लॉग एक्स। अब जब ई की पावर में लॉग होता है तो क्या होता है, ई और लॉग दोनों ही कैंसिल हो जाते हैं। अब बचेगा यहाँ पर केवल एक्स। अब I F का मान हो गया एक्स। अब सूत्र में रख दीजिए y into I F equal to Q into I F और इधर का समाकलन। अब यहाँ हो जाएगा y इंटू एक्स और यहाँ q का मान क्या था, एक्स स्क्वायर, और I F का मान x और इंटू डी एक्स। अब यहाँ हो जाएगा एक्स वाई और यह क्या लिखा है, यह हो जाएगा x cube, x cube d x. अभी क्या करना है, एक्स क्यूब का ना समाकलन कर देना है। सो हो जाएगा एक्स वाई बराबर एक्स की पावर फोर अपॉन फोर और यहाँ प्लस सी। अभी प्रश्न नंबर चार है, कह रहा है d y upon d x plus sec x into y equal to tan x. अब भाई यह वाला पी का मान होगा और यह वाला क्यू का मान हो जाएगा, क्योंकि सूत्र होता है d y upon d x plus p into y equal to Q. तो पी का मान क्या आ गया, सेक एक्स, और क्यू का मान tan एक्स। अभी क्या करना है, सबसे पहले पी का समाकलन कर देना है। तो भाई यहाँ हो जाएगा सेक एक्स डी एक्स। अब सेक एक्स का समाकलन क्या होता है, log sec x plus tan x. अभी हमें निकालना है I F का मान। अब I F क्या होता है, ई की पावर में पी का समाकलन रख दीजिए। अब पी का समाकलन क्या आया है, ई की पावर हो जाएगा लॉग, अब यहाँ हो जाएगा sec x plus tan x. जब ई की पावर में लॉग होता है तो ई और लॉग दोनों ही कैंसिल हो जाते हैं और जो संख्या होती है वही उत्तर बचती है। तो यहाँ हो जाएगा sec x plus tan x, यह I F का मान है। अब लगाएंगे सूत्र y into I F equal to Q into I F और इधर का कर देंगे समाकलन। अब y इंटू I F का मान क्या है, sec x plus tan x, और यहाँ q का मान क्या हो जाएगा, q का मान है tan x इंटू यहाँ है sec x plus tan x और यहाँ हो जाएगा डी एक्स। ये वाला हम ऐसे उतारेंगे, यहाँ हो जाएगा y into sec x plus tan x equal to, यहाँ ना हम गुणा कर लेंगे तो क्या हो जाएगा tan x into sec x plus, अब tan और tan क्या हो जाएगा tan स्क्वायर, जिसे हम लिख सकते हैं sec square x minus one.
और यहाँ पूरे में डी एक्स। क्योंकि भाई टेन स्क्वायर का समाकलन हमें सीधे नहीं पता होता है तो उसे हमने sec square x minus one में बदल लिया है। अब यहाँ कर दो सीधा समाकलन, इधर का ऐसे उतार लीजिए, sec x plus tan x equal to, अब इसका क्या हो जाएगा सेक एक्स, इसका हो जाएगा टेन एक्स और इसका हो जाएगा माइनस एक्स और प्लस सी। यही आंसर है। अब आते हैं प्रश्न नंबर पाँच पे, लिखा हुआ है cos square x into d y upon d x plus y equal to tan x. अभी क्या करेंगे, d y upon d x को ना अकेला कर लेंगे, कॉस स्क्वायर एक्स से ना पूरे में भाग कर देंगे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा y upon cos square x और यहाँ पे tan x upon cos square x. इसे आप इस प्रकार से भी लिख सकते हो, d y upon d x plus y into, अगर कॉस को ना ऊपर ले जाओगे तो क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। सेम यहाँ पर भी आप लिख सकते हो tan x into sec square x. अब यह वाला p का मान है और यह वाला q का मान है, तो भाई p बराबर क्या हो जाएगा, p बराबर हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स और q बराबर क्या हो जाएगा tan x into sec square x. सबसे पहले क्या करना पड़ता है, p का समाकलन, तो भाई कर दो, तो यहाँ हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स और डी एक्स। अब सेक स्क्वायर एक्स का होता है टेन एक्स। अब सबसे पहले हम I F का मान निकालेंगे। I F क्या होता है, ई की पावर में पी का समाकलन, और पी का समाकलन क्या है टेन एक्स, तो I F का मान हो जाएगा ई की पावर टेन एक्स। अभी क्या करना है, मान रखना है सूत्र में। सूत्र क्या होता है, y into I F equal to Q into I F, और इधर कर दो समाकलन। अब यहाँ पहले I F और क्यू के मान रख लेंगे। y इंटू I F का मान क्या है, ई की power tan x equal to, अब क्यू का मान क्या है भाई, यहाँ है tan x into sec square x into I F का मान क्या है, ई की power tan x into d x. अब इधर साइड का हमें करना पड़ेगा समाकलन, जिसके लिए हम क्या करेंगे, हम टेन एक्स को ना कुछ मान लेंगे, हम मान लेंगे टेन एक्स बराबर टी है। अब टेन एक्स का अवकलन क्या होता है, sec square x d x equal to क्या हो जाएगा डी टी। अब यह वाले मान हमें केवल इधर रखने हैं, क्योंकि हमें इधर का समाकलन नहीं करना पड़ता है। तो y इंटू ई की power tan x equal to, अभी यहाँ हो जाएगा t और सेक स्क्वायर डी एक्स का मान डी टी। अब यह ई की पावर टेन एक्स, इसे आप लिख सकते हो ई की पावर टी और यहाँ डी टी।
अब इस साइड का हम कर देंगे समाकलन खंडसा द्वारा, तो यहाँ हो जाएगा y इंटू ई की power tan x equal to, अब इसे मानेंगे प्रथम पद और इसे मानेंगे द्वितीय पद। प्रथम पद को ऐसे ही और द्वितीय का समाकलन e की पावर t, यहाँ माइनस प्रथम का अवकलन एक और द्वितीय का समाकलन e की पावर t dt। अब इसे हल कर लेंगे, y इंटू ई की power tan x equal to यहाँ हो जाएगा t ई टी माइनस, अब यहाँ e की पावर t बचेगा जिसका समाकलन e की पावर t होता है, प्लस सी। अब यहाँ t और e की पावर t का मान रख लो, y इंटू ई की power tan x equal to, अब t का मान क्या हो जाएगा tan x, अब यहाँ e की पावर t चाहो तो कॉमन ले लो इस प्रकार से, और यहाँ t का मान रख दो प्लस सी। अब दोनों पक्षों में ना e की पावर tan x से भाग कर दो, तो यहाँ बचेगा y, यहाँ पे क्या बचेगा tan x माइनस वन और प्लस सी इंटू ई की पावर माइनस tan x।